Hello everyone, my name is Ravi Sharma और यार आपका परसों है SBI CLERKMAINS, ठीक है। तो एसबीआई प्री आपने बहुत मेहनत करके क्लियर किया है, मेंस भी आप कर लेंगे। कैसे करेंगे, आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना और कुछ positive vibes चाहिए जो इस वीडियो के थ्रू Ravi Sharma आपको देगा, ठीक है। तो आपको अब मैं बहुत जल्दी जल्दी, बहुत ज़्यादा लंबी बात नहीं करेंगे इसमें, और इस वीडियो के बाद आपकी शायद ये फाइनल वीडियो होनी चाहिए मेरे हिसाब से। इसके बाद आपको इधर उधर की वीडियो ना देखें और जो इसमें बातें बताई है उस पर आप ध्यान रखें थोड़ा सा, ठीक है। तो पहली चीज़ आपको देखो ये ध्यान रखनी है कि आपने मेहनत की है, आपको उस मेहनत पे भरोसा रखना है, आपको खुद पे भरोसा रखना है। और अगर आप मेहनत आपने की है तो ये यूनिवर्स या गॉड या जो भी जिसको भी आप मानते हैं, ये एनर्जीज, ये आपको आपकी उस मेहनत का फल ज़रूर देंगी, ठीक है। अब ये कोई लोगों को लगता है कि यार मेरी मेहनत, अ, मतलब कि इनफ है कि नहीं है, तो देखो मेहनत कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, ठीक है, तो आपको कभी भी नहीं लगेगा कि आपकी इनफ है, लेकिन आपको अपने आप को बार-बार बोलना है जब एग्ज़ाम पास आ जाता है कि यार हाँ हमने काफ़ी हद तक अच्छी मेहनत की है और मेहनत की है तो रिज़ल्ट मिलेंगे। रिज़ल्ट मिलने के लिए सिर्फ मेहनत की ज़रूरत नहीं होती, साथ में आपका जो भरोसा है खुद पे वो, और इसके अलावा आपको प्रेशर हैंडल करने की जो एबिलिटी है, कैपेबिलिटी है, उस पर भी डिपेंड करता है कि आप मुश्किल वक्त पे या फिर थोड़ी सी प्रेशराइज्ड जो इन्वायरमेंट क्रिएट होता है वहाँ पे, उसमें अपने आप को कैसे संजो के रख पाते हैं, उस पर भी डिपेंड करती है। तो कैसे आप अपने आप को काम डाउन करके एक पर क्वेश्चन पे वन बाय वन जाते हैं और उसी क्वेश्चन पे फोकस करते हैं, तब आपके दिमाग में कुछ पीछे और थॉट्स ना चलते हों, ठीक है। तो करना कुछ नहीं है आपको, अभी से अपने आप से, मतलब कभी भी आपके थॉट्स आ रहे हैं ना, अभी इस टाइम पे आपके थॉट्स बहुत सारे बॉम्बार्ड होंगे, आपको ऐसे ऐसे थॉट्स आएंगे कि यार उधर गलत हो गया तो क्या, उधर मुश्किल आ गया तो क्या, जीए अगर मैंने जो पढ़ी है उसके अलावा कुछ आ गया तो क्या। देखो यार ये सब इधर उधर की बातें हैं, होने को तो बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ क्लरिकल लेवल का एग्ज़ाम है और बैंकिंग का क्लरिकल का मेंस है, ठीक है। तो बहुत कुछ ऐसा मुश्किल नहीं दे सकते, अगर बहुत मुश्किल दे दिया तो फिर पीओ में क्या देंगे, बार बार मैं यही बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आपको ये रखना है कि बहुत मुश्किल पेपर नहीं आएगा, आसान आएगा और मतलब कि डुएबल आएगा जो मैं कर लूँगा क्योंकि मैंने मेहनत की है, ठीक है। और सिर्फ एक दिन की बात है मेरे भाई, अगर इस दिन आपने इधर उधर की बातों पे ध्यान ना दे के एक जगह कंसंट्रेट कर लिया, फोकस कर लिया, तो आपका पेपर क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ याद रखनी है कि जो आपका एग्ज़ाम डे होगा, ठीक है, एग्ज़ाम डे से पहले हम बात करते हैं कल की, जो कि एग्ज़ाम से वन डे बिफोर है। इसमें आपको ना बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप जीए वगैरह थोड़ी बहुत रिवाइज़ कर सकते हैं, थोड़ी बहुत एक दो आर्टिकल्स रीड कर सकते हैं और फॉर्मूले वगैरह थोड़े बहुत पढ़ सकते हैं। बाकी मॉक वॉक देने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। जो आपने पुराने मॉक दिए हैं उनको आप थोड़ा सा एनालाइज या फिर रिवाइज़ कर सकते हैं, जो कंसेप्ट्स आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा आपके मॉक में जो भी मार्क्स आए हैं उसको भूल के आपको वहाँ पे अच्छा करना है। Take it just another mock और वहाँ पे वो आपका बेस्ट मॉक होना चाहिए और बेस्ट परफॉर्म आप कर लेंगे अगर आपने अपने ऊपर भरोसा रखा तो। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एग्ज़ाम डे वाली, उस दिन एक तो थोड़ा सा जल्दी निकलिए घर से, कम से कम हाफ एन आवर का बफर आपके पास होना चाहिए। मतलब एग्ज़ाम सेंटर पे जो रिपोर्टिंग टाइम है उससे आधे घंटे पहले आपको पहुंचना है। मतलब अगर आपको सेंटर पे पहुंचने के लिए एक घंटा चाहिए तो आप डेढ़ घंटे पहले घर से निकले, क्योंकि कुछ भी सरकमस्टांसेस आ सकते हैं रास्ते में, ठीक है। एक ये चीज़। दूसरी, जब आप वहाँ पहुँच जाएँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब आप वहाँ पहुँच जाएँ तो be in your own zone. Own zone का मतलब है कि एक अपना जोन बना के रखें, किसी को उस जोन के अंदर आने ना दे, कोई भी नेगेटिव थॉट्स को भी ना आने दे, और लोगों से भी कुछ बातें मत करें, क्योंकि लोग ऐसी ऐसी बातें करेंगे कि आपको लगेगा आपकी तैयारी है बिल्कुल जीरो बटा सन्नाटा, ठीक है। तो ज़ीरो बटा ज़ीरो हमारी तैयारी नहीं है, हमारी तैयारी अच्छी है। इसलिए हमें बाहर के लोगों से, नेगेटिविटी से, इन चीज़ों से और एक्स्ट्रा जो बैगेज हम कैरी कर लेते हैं, मतलब फिज़िकल बैगेज नहीं, जो मेंटल बैगेज है जो हम लोगों की वजह से कर लेते हैं कैरी जब हम एग्ज़ाम सेंटर में जाते हैं तब, तो वो आपको नहीं करना। आप अलग खड़े रहिए, धूप है तो धूप सेकिए, नहीं तो थोड़ा अलग बैठिए, अपने मन में कुछ गुनगुनाते रहिए या फिर अपने मन में कुछ मल्टीप्लिकेशन वगैरह करते रहिए कि यार आज मेरा दिमाग कैसा चल रहा है, चलो चेक करते हैं ग्यारह इंटू बारह क्या होता है। तो ऐसे ऐसे करके अपने दिमाग में आपको चल चलते रहना, मतलब अच्छी बातें ही आनी चाहिए उस टाइम पे। और ये होना चाहिए कि यार, और एक मतलब एक ग्रेटफुल हार्ट होना चाहिए आपका उस टाइम पे कि यार देखो मेरे को अपॉर्चुनिटी मिली है, दुनिया में कितने लोग हैं बट मैं यहाँ पे हूँ और आज मेरा अगर पेपर अच्छा हुआ जो कि होगा तो मेरा हो जाएगा, ठीक है, तो मैं भी एक बैंकर कहलाऊंगा। इसके अलावा जब आप अंदर घुस जाएँ, ठीक है, अंदर घुस जाना मतलब बहुत जल्दी भी नहीं, थोड़ा सा बीस पच्चीस मिनट पहले। उसके बाद आप थोड़ा वॉशरूम वॉशरूम अगर आपको जाना है तो जाइए, ऐसे नहीं कि जब दो मिनट बचे तब आपको वॉशरूम जाना है, ऐसे नहीं भाई, पंद्रह बीस मिनट पहले ही जाके आइए और फिर अपना बैठिए आराम से, हेड डाउन भी कर सकते हैं। और जब आपके दस बारह मिनट बचे होते हैं तो वो वहाँ पे ऐसे होता है कि अचानक ही स्टार्ट हो जाता है पेपर, आप ऐसे बैठे हैं पेपर स्टार्ट हो जाएगा और वो ऐसे बोलेंगे start the exam, start the exam, सबको बोलेंगे। तो वो चीज़ अवॉइड करने के लिए आप बार बार उस पर थोड़ा सा क्लिक कर लें एक एक दो दो मिनट बाद, ताकि आपको पता चले। जब भी आप I am ready and start start button पे क्लिक करते हैं तो आपको आता है कि भाई अभी सात मिनट बाद स्टार्ट कर सकते हैं आप, तो आपको पता है सात मिनट बाद हो जाएगा स्टार्ट। कईयों को पता ही नहीं होता कब अचानक इधर उधर देख रहे हो भाई पेपर स्टार्ट हो गया, तो वो थोड़ा सा उस टाइम भी नर्वसनेस हो सकती है। तो पेपर ऐसे आराम से आप देखें और जब पाँच दस बीस सेकेंड बचे तो लंबी सांस लेके स्टार्ट करें अपने फोकस के साथ। और बिल्कुल आपको ना बाउंस बैक करते रहना है बार बार। जब आपका एग्ज़ाम भी स्टार्ट हो जाएगा, एग्ज़ाम में क्या करना है आपको कि पहले तो स्किम करना है हर सेक्शन को कि किधर आसान सवाल छुपे हुए हैं, सेलेक्टिविटी ऑफ क्वेश्चन मैटर करेगी। और घबराना नहीं है अगर कहीं एक आधे आपका क्वेश्चन गलत सेलेक्ट कर लिया और नहीं सॉल्व हुआ तो till the last moment you are a champion, you are a fighter, तो आप लड़ते रहेंगे, आप सॉल्व करते रहेंगे सवाल, ठीक है। आपका पेपर आपको भी नहीं पता कैसे क्लियर हो जाएगा, बस आपको करना क्या है, वही लोग जीतते हैं जो लास्ट तक हार नहीं मानते। तो आपको क्या करना है, वैसा वॉरियर बनना है, वॉरियर नहीं वॉरियर, ठीक है, वॉरियर बनना है। एक आपको महान वॉरियर बनना है, Champion बनना है। वो कैसे बनेंगे आप? खुद पे भरोसा रख के, बार बार बाउंस बैक करके, प्रेशर में अपने आप को काम रख के और अच्छा परफॉर्म करके, क्योंकि आपने मेहनत की है। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपको बोलूँगा कि भाई आपका पेपर अच्छा हो और ऑल द वेरी बेस्ट। और अगर आपको कुछ कमेंट सेक्शन में लिखना है तो आप लिख सकते हैं। बाकी बिल्कुल लास्ट तक लड़ेंगे और जीत के आएंगे। All the very best.